पिछले एपिसोड में आपने देखा कि संजीव की शर्तों के बारे में संजना की माँ बाप को नहीं पता होता, क्योंकि अगर उन्हें शर्तों का पता लग जाता तो वह रिश्ते के लिए कभी न मानते। वही संजना ज्यादा से ज्यादा संजीव के साथ रहने के मौके ढूंढती थी और अब उनकी सगाई का दिन भी आ गया था। लेकिन सगाई वाले दिन संजीव के पापा ने शर्तों वाली बात संजना के पापा के सामने बोल दी थी, जिससे वह बहुत हैरान थे। अब आगे। संजीव और संजना अब एक दूसरे को अंगूठी पहनाने ही वाले हैं और उधर कमलेश गिरवर के सामने शर्तों का राज खोलने वाला था।
अरे तेरी बेटी ने तुझे बताया नहीं कि संजीव शादी के बाद अपनी मर्जी से जिंदगी जिएगा। तेरी बेटी कोई दखल नहीं देगी और बच्चे भी पैदा नहीं करेगा। क्या अपनी मर्जी से जिंदगी जीनी है और बच्चे नहीं चाहिए तो फिर शादी ही क्यों कर रहा है? मेरी पत्नी गौरी ने उसको परेशान कर दिया है शादी के लिए। जबरदस्ती शादी कर रहा है मेरा बेटा तेरी बेटी से। अरे वो कोई दूध पीता बच्चा थोड़ी है जो जबरदस्ती कर रहा है। तुम पहले अपनी बेटी को देखो, शादी करने की ऐसी आग लगी है कि सारी शर्तें भी मान ली।
गिरवर यह सुनकर काफी हैरान हो जाते हैं और वह जल्दी से अपनी पत्नी गीता को ढूंढने लगता है। गीता भी कुछ परेशान लग रही थी। गिरवर उसके पास पहुंचता है।
गीता, क्या हुआ? तुम बहुत परेशान लग रही हो।
यहाँ पर कुछ औरतें बात कर रही हैं कि गौरी ने जानबूझकर हमारी बेटी से रिश्ता किया है।
अरे तुम क्या बात करती हो? जो मैं सुनकर आया हूँ उसके आगे तो ये कुछ भी नहीं है।
मतलब आप क्या सुनकर आए हैं?
हमारी बेटी ने पता नहीं क्यों हमें ये सब नहीं बताया, लेकिन मुझे कमलेश ने सारी बातें बता दी।
कौन सी बात, मुझे बताइए।
तुम्हें याद है उस दिन संजीव ने एक शर्त वाली बात बोली थी, लेकिन तभी वो बाहर चला गया था और बात बीच में रह गई थी।
हाँ मुझे याद है, वह तो दहेज की शर्त थी ना?
नहीं, वो दहेज की शर्त नहीं थी, वो तो गौरी ने हमसे झूठ बोला था।
क्या? पर वो झूठ क्यों बोलेगी?
वो शर्त ये थी कि शादी के बाद संजीव अपनी मर्जी से जिएगा, ना ही बच्चे पैदा करेगा और ना हमारी बेटी को पत्नी की तरह मानेगा।
ये आप क्या कह रहे हैं? हो सकता है कमलेश भाई साहब झूठ बोल रहे हो, वे तो वैसे भी इस रिश्ते से खुश नहीं है।
ये मैं भी जानता हूँ वो खुश नहीं है, लेकिन गीता वो झूठ नहीं बोल रहा, इतनी परख तो मुझे भी है।
गीता और गिरवर अब बहुत परेशान थे और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वे क्या करें। उधर संजीव संजना को अंगूठी पहनाने ही वाला था कि तभी गीता और गिरवर वहां पहुंच जाते हैं। रुको! यह सुनकर सभी काफी हैरान हो जाते हैं। क्या हुआ मम्मी? गौरी और संजीव से बात करना चाहती हूँ मैं। हाँ गीता, बात कर लेंगे, सगाई तो हो जाने दो। नहीं, पहले सगाई नहीं होगी, पहले बात होगी। वहीं कमलेश भी खड़ा था और यह सब देखकर काफी खुश हो रहा था।
क्या बात है आंटी, आप काफी नाराज लग रही हैं।
मुझे घुमा फिरा कर बातें करनी नहीं आती है तुम्हारी तरह, सीधा ही पूछूंगी। पर क्या हुआ गीता, ऐसा क्यों कह रही हो?
संजीव शादी के बाद कुंवारे लड़के की तरह जिंदगी जीना चाहता है और बच्चे भी पैदा नहीं करना चाहता, तो तुम उस पर शादी का दबाव क्यों बना रही हो? लेकिन तुम्हें यह सब किसने कह दिया? तभी गीता कमलेश की तरफ देखती है और कमलेश मुस्कुरा रहा था और गौरी भी कमलेश को देखती है। वह समझ जाती है। आपने ऐसा क्यों किया? भाई साहब को क्यों कह रही हो तुम? उन्होंने तो सिर्फ सच ही बताया है।
हाँ, हमारे होने वाले समधी हैं, इन्हें सारी सच्चाई तो पता होनी चाहिए।
वहीं संजना यह सब देखकर काफी दुखी हो गई थी। उसने सोचा भी नहीं था कि उसके माँ बाप के सामने इस तरीके से बात खुल जाएगी। मम्मी, आप आंटी से कुछ मत कहिए, मैंने ही इनको मना किया था। तू तो ना समझ है, छोटी है, लेकिन गौरी को तो समझ है ना। एक बार हमसे बात तो करती। बस मुझे डर था तुम मना ना कर दो, क्योंकि मैं इनके बचपन से ही चाहती थी कि संजना मेरे घर की बहू बने। सब जानती हूँ गौरी, मेरी बेटी को तुमने क्यों चुना है, ताकि सारी जिंदगी तुम्हें फ्री की नौकरी मिल जाए। नहीं गीता, ये तो मेरी बेटी जैसी है, ऐसा मत सोचो प्लीज।
मम्मी, ये सब आप कैसी बातें कर रही हैं? आपको गिड़गिड़ाने की कोई जरूरत नहीं है, वो भी इस लड़की के लिए।
मेरी बेटी के बारे में कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है, वह जैसी भी है तुमसे लाख अच्छी है।
तो फिर ले जाइए इसे, और मेरे माँ बाप से इस तरीके से बात करने की जरूरत नहीं है।
संजीव, तुम भी मेरे माँ बाप से इस तरीके से बात नहीं कर सकते।
संजीव बेटा, पहले ही मना कर देना था, ये सब ना करते। मैंने संजना को सब साफ बोल दिया था और आपको सच्चाई बताने के लिए भी कहा था, पर ये नहीं मानी, इसने झूठ बोला। तुम्हारी बेटी झूठी है, कोई संस्कार नहीं दिया आपने उसे, सब गलती तुम्हारी है। सच कहते हो कमलेश तुम, सारी गलती हमारी है जो हमने तुम्हें हमेशा परिवार जैसा समझा। कहाँ हम कहाँ तुम। हाँ।
पैसे आने के साथ साथ इतना अभिमान भी आ गया, इससे तो कम पैसे वाले अच्छे। सब भूल गए तुम लोग, कभी गरीब भी थे तुम।
हमारी बेटी कोई गुड़िया नहीं थी जो जैसा चाहे खेल लिया, कुछ तो कद्र करते।
सारे सपने तोड़ दिए। ग्यारह सालों तक ये संजीव संजीव करती रही, तमाशा बना दिया इसका। नहीं नहीं गीता, ऐसा नहीं है, इसे बेटी माना है मैंने। मैं सच में संजना को बहुत पसंद करती हूँ। सब झूठ है। मैंने यहाँ की औरतों को बात करते हुए सुना है कि तुमने अपने फायदे के लिए गरीब घर की लड़की चुनी। वे सब लोग गलत कह रहे हैं। लोगों की बातों में आकर इतना प्यारा रिश्ता मत खराब करो। मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ।
बहुत हो गया मम्मी, इन लोगों को इतनी वैल्यू देने की जरूरत नहीं है, ये लोग इस लायक नहीं है।
तुम सब जो इतना पैसों का घमंड दिखा रहे हो ना, अब देखना मैं भी क्या करती हूँ।
क्या कर लेंगे आप बताइए? कुछ नहीं कर सकेंगे आप, पूरी दुनिया घूम लीजिए, आपकी बेटी के लिए कोई ढंग का लड़का मिल जाए तो हम यही हैं।
प्लीज आप सब लोग लड़ना बंद कीजिए प्लीज। संजना और गौरी काफी दुखी थे और रो रहे थे। वहीं बाकी सब आपस में बहस कर रहे थे। संजीव गुस्से में अपनी अंगूठी फेंक देता है।
बहुत हो गया ड्रामा, मुझे कोई रिश्ता नहीं करना है।
अरे तुम्हें क्या नहीं करना, हमें ही नहीं करना। और वह अपनी बेटी संजना का हाथ पकड़ लेती है। चल यहाँ से। मम्मी प्लीज, मैं संजीव से प्यार करती हूँ। इन दोनों का रिश्ता मत तोड़ो गीता, मैंने नहीं तुम सबने तोड़ा है।
मम्मी बस, बहुत हो गया, अब हद से ज्यादा गुस्सा आ रहा है मुझे, जाने दो इन्हें।
पहले अपने बेटे का अभिमान तो देखो गौरी, इसे मेरी बेटी की कोई परवाह ही नहीं है, कोई प्यार ही नहीं है।
हाँ नहीं है और ना होगा, ले जाइए अपनी बेटी को, मुझे भी इसकी कोई जरूरत नहीं है।
बेटा ऐसे मत बोलो, तुझे इससे अच्छी लड़की नहीं मिलेगी, यह तू बहुत गलत कर रहा है।
मम्मी मुझे सब पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्या नहीं कर रहा, आप चुप रहिए।
वहीं गीता अपनी बेटी संजना का हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए ले जाती है और संजना रो रही थी। मम्मी प्लीज, आपसे ऊंचे खानदान में ही इसका रिश्ता करूंगी, ये वादा है मेरा, यहाँ खड़े सभी लोगों के सामने बोल रही हूँ।
हाँ हाँ जाइए जाइए, कर लीजिए, फंसा लेगी आपकी बेटी एक नया लड़का, इसे तो आदत है।
आपके घर में बेटी नहीं है तो बेटी की इज्जत क्या होती है ये भी नहीं पता आपको, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। इसके साथ गीता और गिरवर अपनी बेटी को लेकर चले जाते हैं और वही गौरी जोर जोर से रो रही थी और सब लोग वहां खड़े यह सब तमाशा देखकर अपने घर चले गए थे। ऐसा लग रहा था मानो कोई फूल खिलता हुआ अचानक से टूट गया। गौरी और संजना के सारे सपने चूर चूर हो गए थे। न जाने अब संजीव और संजना की किस्मत में क्या लिखा था। अगले एपिसोड में क्या होना है देखते रहिए पिया अभिमानी में।